हर हर मादेब जैसे ताराम मित्रों हमारे चैनल में आपका स्वागत है मैं हूँ आपका मित्र कमल किशोर मित्रों उम्मीद करता हूँ आप सभी स्वस्त होंगे और खुश होंगे तो आज हम जानेंगे इस वीडियो में कार्तिक पुर्णीमा के बारे में पौराणी कथा के अनुसार तारकासुर नाम का एक राक्षस था उसके तीन पुत्र थे तारकक्ष कमलाक्ष और विंदो माली भगवान सिब के बड़े पुत्र कार्तिके ने तारकासुर का वद किया अपने पिता की हत्या की खबर सुन तीनों पुत्र बहुत दुखी हुए तीनों ने मिलकर ब्रह्मा जी से वर्दान मागने के लिए घोर तपश्या की ब्रह्मा जी तीनों की तपश्या से प्रसन्न हुए और बोले की मागो क्या वर्दान मागना चाहते हो तो तीनों ने ब्रह्मा जी से अमर हुने का वर्दान मागा लेकिन ब्रह्मा जी ने उन्ह इसके अलावा कोई दूसरा वर्दान मागने को कहा तीनों ने मिलकर फिर सोचा और इस बार ब्रहमा जी से तीन अलग नगरों का निर्मान करवाने के लिए कहा जिसमें सभी बैठकर सारी पृतिवी और आकास में घुमा जा सके एक हजार साल बाद जब हम मिलें और हम तीनों के नगर मिलकर एक हो जाएं और जो देपता तीनों नगरों को एक ही बान से नस्ट करने की समता रखता हो वही हमारे मृत्यू का कारण हो ब्रहमा जी ने उन्हें ये वर्दान दे दिया तीनों वर्दान पाकर बहुत खुस्वे ब्रह्मा जी के कहने पर मैदानव ने उनके लिए तिनो नगरों का निर्माण किया तारकक्ष के लिए सोने का कमला के लिए चांदी का और विंदु माली के लिए लोहे का नगर बनाया गया तिनो ने मिलकर तिनो लोगों पर अपना अधिकार जमा लिया इंद्र देपता इन तिनो राक्षुसों से भाईभीत हुए और भगवान संकर की सरण में गए। इंद्र की बात सुन भगवान शिव ने इन दानमों का नास करने के लिए एक दिव्यरत का निर्मान किया। इस दिव्यरत की हर एक चीज देपताओं से बनी चंद्रमा और सूरी से पहिये बने इंद्र वरुण यम और कुवेर रत के चाल घोले बने हिमाले धनुस बने और सेसनाग प्रतेंचा बने भगवान सिव खुद बान बने और बान की नोक बने अगनिदेव। इस दिव्यरत पर सवार हुए खुद भगवान सिब भगवानों से बने इस रत और तीनों भाईयों के बीच भेंकर युद्धु हुआ। जैसे हि ये तीनों रत एक सीद में आए भगवान सिव ने बान छोड़कर तीनों का नास कर दिया। इसी वद के बाद भगवान सिब को तिरपुरारी कहा गया यह वद कार्तिक मास की पुर्णिमा को हुआ इसलिए इस दिन को तिरपुरी पुर्णिमा भी कहा जाता है मित्रों यह थी एक छोटी सी कथा उम्मीद करता हूँ हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको जरूर पसंद आई होगी मित्रों चैनल को शियर और सस्क्राइब जरूर करें हम आपके समक्स जल्द प्रस्तुत होंगे एक ऐसी ही कथा को लेकर धन्यवाद इस्ट देव सदा सहाय हो